हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई आज के वीडियो में आपके सामने है इंडिया की Top Selling sedan यानी कि maruti dzire। और maruti dzire में ऐसा क्या है जो ये गाड़ी इतने दिनों से Top Selling sedan बनी हुई है इंडिया में, क्यों ये गाड़ी इतना बिकती है, ऐसा क्या आपको dzire में मिलता है, वो सारी बातें आज के वीडियो में करेंगे। और क्यों आप ये गाड़ी ले सकते हैं। vxi model petrol में आप लोगों के सामने है और आज के वीडियो में इस गाड़ी का पूरा रिव्यू करेंगे, क्या ऑन रोड प्राइस है, क्या डिस्काउंट्स आपको इस गाड़ी पे मिल सकते हैं, वो सारी बातें भाई आज के वीडियो में करेंगे। तो फ्रंट लुक maruti dzire का आपके सामने है। फीचर्स की बात करें तो हेलोजन में जो हेडलाइट है वो आपको मिलती है, उसी के आगे टर्न इंडिकेटर प्लेस किया गया है। फोग लैंप्स इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलते हैं, लेकिन फोग लैंप की जो क्रोम गार्निश है वो जरूर आपको यहाँ पे मिल जाती है। मेन ग्रिल भी आपको ब्लैक कलर के साथ में मिलती है और क्रोम फिनिश की जो सराउंडिंग है वो भाई ग्रिल के चारों तरफ दी गई है, यानी कि जो फ्रंट लुक है गाड़ी का वो देखने में काफी अट्रैक्टिव लगता है। लेकिन लुक्स के मामले में भाई सबकी पसंद अलग-अलग हो सकती है। अब आपको ये गाड़ी पसंद है या नहीं है वो कमेंट करके आप जरूर बता सकते हैं। टायर्स की अगर बात करें तो 14 इंच के स्टील रिम और व्हील कवर के साथ में इस गाड़ी में आपको टायर्स मिलते हैं। किसी भी तरह की जो बॉडी क्लैडिंग है वो गाड़ी में नहीं दी गई है। एक सौ तिरसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलती है। एबीएस, ईबीडी और ब्रेक असिस्ट के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आपको मिलते हैं इस गाड़ी में। बॉडी कलर में ही ओआरवीएम्स मिलते हैं और उन्हीं के ऊपर जो एलईडी टर्न इंडिकेटर्स हैं वो प्लेस किए गए। बी पिलर आपको ब्लैकआउट मिलता है और ओवरऑल जो साइड लुक है वो यहां से गाड़ी के आप देख सकते हैं। बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स दिए गए। साइड और रियर का जो कंबाइन लुक है वो आप देख सकते हैं और वाकई में लुक वाइज काफी बढ़िया गाड़ी आप maruti dzire को कह सकते हैं। रियर की अगर लुक की बात करें तो वो भी इतने दिनों से काफी पसंद की जा रही है मार्केट में। एलईडी में जो टेल लैंप्स है वो आपको मिलते हैं एल टाइप में, उसी के नीचे टर्न इंडिकेटर और जो बैक गियर की लाइट है वो दी गई है और देखने में काफी बढ़िया लुक भाई टेल लैंप की आती है। चार पार्किंग सेंसर्स आपको मिलते हैं, रिफ्लेक्टर्स अलग से दिए गए और बम्पर में पीछे जो डिजाइन दिया गया है वो भी देखने में बढ़िया लगता है। रिवर्स कैमरा इस गाड़ी में आपको नहीं मिलता है। क्रोम फिनिश की जो नंबर प्लेट एप्लिक है tail lamp to tail lamp वो गाड़ी में आपको मिलती है। रियर डिफोगर वगैरह कुछ भी आपको नहीं मिलता है। हाई माउंट स्टॉप लैंप और जो पावर एंटीना है वो भाई गाड़ी में दिया गया है। चाबी की अगर बात करें तो लॉक और अनलॉक बटन के साथ में दोनों रिमोट कंट्रोल चाबियां आपको गाड़ी में मिल जाती है। इंटीरियर की बात करें तो ब्लैक और बेज कलर में डुअल टोन का इंटीरियर आपको मिलता है। छोटा मोटा सामान रखने की जगह बोतल होल्डर और जो स्पीकर है वो दरवाजे पे मिल जाता है। क्रोम फिनिश में door handle, smart lock system आपको मिलता है। चारों ही पावर विंडोज दी गई है और जो ड्राइवर विंडो है वन टच डाउन के साथ में आपको मिलती है, वन टच अप के साथ में भाई इस गाड़ी में इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलती है। लॉक अनलॉक के बटन आपको मिलते हैं। पावर एडजस्टेबल ओ मिलते हैं और ओ को ये बटन दबा के आप भाई फोल्ड अनफोल्ड भी यहीं से कर सकते हैं, यानी कि ये भी बढ़िया चीज आपको vxi variant से मिलनी शुरू हो जाती है। ड्राइवर सीट की बात करें तो ड्राइवर सीट की जो हाइट है वो इस लीवर से भाई आप एडजस्ट कर सकते हैं, यहां से बैकरेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, सीट आगे पीछे कर सकते हैं। फैब्रिक में ही जो सीट्स हैं वो आपको मिलती है सॉफ्ट और भारी भारी सी जो मस्कुलर सीट्स हैं वो dzire में आपको मिलती है एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में। डैशबोर्ड की अगर बात करें तो वो भी आपको डुअल टोन में मिलता है, या ये कहो कि वुडन फिनिश के साथ में ट्रिपल टोन में मिलता है, तो देखने में भाई काफी बढ़िया लगता है। ड्राइवर के राइट साइड में लाइट के कंट्रोल्स आपको मिलते हैं, उसके ऊपर एसी वेंट्स प्लेस किए गए हैं। और भाई ये है गाड़ी का MID meter, semi digital MID meter मिलता है और एमआईडी मीटर की जो लुक है वो काफी बढ़िया यहाँ पे है। स्पीडोमीटर और आरपीएम मीटर अलग अलग टनल में आपको मिलते हैं और बाकी की जो इन्फॉर्मेशन हैं वो सेंटर में आप डिजिटली भाई देख सकते हैं। दोनों तरफ नोब्स आपको मिलती है जिससे कि सारी जो एमआईडी की डिटेल्स हैं वो आप आसानी से देख सकते हैं। इस गाड़ी में average fuel consumption, distance to empty, instantaneous mileage जैसे जो फीचर्स हैं वो भाई आपको मिल जाते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स आपको गाड़ी में मिल जाते हैं। क्रोम फिनिश का भी बढ़िया यूज किया गया है। डी कट शेप स्टीयरिंग आपको मिलता है dzire में। ड्यूअल एयरबैग के साथ में गाड़ी आती है और जो स्टीयरिंग की लुक है वो भी देखने में भाई काफी बढ़िया लगती है। स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। सेंटर कंसोल पे आए तो सिल्वर फिनिश के सराउंडिंग के साथ में जो एसी वेंट्स हैं वो आपको मिलते हैं। एंटी थेफ्ट डिवाइस मिल जाती है और वुडन फिनिश का जो यूज है वो भी काफी बढ़िया लुक आपको डैशबोर्ड पे दे देता है। उसके नीचे आए तो आपको मिलता है टू डीन का feather touch button audio system जो कि चार स्पीकर के साथ में आपको मिलता है। ब्लूटूथ, ऑक्स और यूएसबी से कनेक्ट हो सकता है, लेकिन जो फील है वो कहीं ना कहीं आपको टच स्क्रीन वाली देता है। कम पैसे में बढ़िया जो लुक है वो डैशबोर्ड की आपको मिल जाती है। मैनुअल एसी और हीटर दोनों ही गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। यूएसबी, ऑक्स और 12 वोल्ट का जो एसेसरी आउटलेट है वो आपको मिल जाता है। छोटा मोटा सामान आप रख सकते हैं। दो कप होल्डर्स दिए गए हैं और भाई फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में गाड़ी आती है। सिल्वर फिनिश की सराउंडिंग और क्रोम फिनिश के यूज के साथ में जो गियर लीवर की लुक है वो भी देखने में काफी बढ़िया लगती है। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट पीछे भी आपको मिल जाता है। फोन रखने की जगह दी गई है और जो रियर एसी वेंट्स हैं वो भी यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। नॉर्मल ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट आपको मिलता है जिसमें कि डॉक्यूमेंट वगैरह आप आसानी से अपने रख सकते हैं। Manually adjustable day night IRVM आपको मिलता है, कैबिन लाइट मिल जाती है, माइक्रोफोन्स मिल जाते हैं और जो वैनिटी मिरर है वो केवल आपको को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे ही इस गाड़ी में मिलते हैं। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स आपको मिल जाते हैं और पीछे कैबिन में जो सेंटर लाइट है वो भी आपको मिलती है, यानी कि दो लाइटें इस गाड़ी में आपको मिल रही है। ये था maruti dzire के vxi variant का फ्रंट कैबिन। अब चलते हैं रियर में, तो रियर दरवाजे पे भी डुअल टोन का इंटीरियर दिया गया है। क्रोम फिनिश में डोर हैंडल्स, पावर विंडो का कंट्रोल, बोतल होल्डर और स्पीकर दरवाजे पे आपको मिल जाता है। और ये है Top Selling sedan यानी कि maruti dzire की रियर सिटिंग। और जो sedan की रियर सिटिंग होती है वो बैठने में वाकई में काफी कंफर्टेबल होती है, काफी बढ़िया आरामदायक तरीके से आप बैठ सकते हैं, क्योंकि जो बैक है वो थोड़ा सा ज्यादा टिल्ट आपको मिलता है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाते हैं, child seat mount anchor points दिए गए हैं और सेंटर में जो arm rest with cup holder है वो भी गाड़ी में आपको मिल जाता है। तो देखने में काफी बढ़िया लुक है और बैठने में भी आरामदायक होती है। स्पेस की बात करें कि कितना क्या स्पेस आपको मिलता है, तो स्पेस maruti dzire में भाई भरपूर है, कोई कमी स्पेस की आपको नहीं मिलेगी। पूरा लेग रूम आपको मिलता है, पूरा थाई सपोर्ट मिलता है और तीन लोग आराम से पीछे बैठ सकते हैं। अगर ज़्यादा हेल्दी हैं तो दो बड़े लोग और एक बच्चा आराम से पीछे भाई इस गाड़ी में बैठ सकता है। रियर एसी वेंट्स भी आपको मिल रहे हैं, तो ये भी टेंशन नहीं है कि पीछे बैठने वालों को भाई गर्मी में परेशान होना पड़ेगा। रियर सीट पे बैठने के बाद जो डैशबोर्ड की लुक है वो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कैसी क्या लगती है और डुअल टोन के साथ में बढ़िया लुक maruti dzire में आपको मिल जाती है। बूट की बात करें तो रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में पावर बूट आपको मिल जाता है। 378 लीटर का जो बूट स्पेस है वो maruti dzire में मिलता है, जो कि अपने आप में भाई काफी ज्यादा आप यहाँ पे कह सकते हैं। बूट लाइट आपको मिल जाती है और साइडों में भी जो स्पेस है वो भी काफी ज्यादा आपको मिलता है। और बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 14 इंच का स्पेयर व्हील, जो कि ब्लैक कलर का स्टील रिम है और बाकी के टायर्स के जैसा ही आपको मिलता है। इंजन की अगर बात करें maruti dzire में तो भाई इस गाड़ी में ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी, अठासी पॉइंट पाँच बी एच पी, एक सौ तेरह एन एम टॉर्क और 23 किलोमीटर पर लीटर के माइलेज के साथ में 4 cylinder 1.2 litre dual jet petrol engine दिया गया है, जो कि बढ़िया पावर, बढ़िया माइलेज आपकी गाड़ी को देता है। और इसीलिए ये गाड़ी इतना बिकती है क्योंकि हर आदमी को गाड़ी में पावर चाहिए, माइलेज भी चाहिए, कंफर्ट भी चाहिए, सर्विस भी बढ़िया चाहिए, resale भी ज़बरदस्त चाहिए और ये सब कुछ आपको भाई maruti dzire में मिल जाता है। तो ऐसे ही Maruti Dzire top selling sedan नहीं है, इस गाड़ी में काफ़ी कुछ आपको मिलता है, लेकिन जो सेफ्टी है वो आपको भाई dzire में उतनी ज़्यादा नहीं मिलती है। तो अगर आप भी एक सेफ कार लेना चाहते हैं तो बाकी गाड़ियों की तरफ बिल्कुल आराम से जा सकते हैं, लेकिन बढ़िया इंजन, बढ़िया माइलेज, बढ़िया पावर, resale वैल्यू, सर्विस सब कुछ आपको चाहिए गाड़ी में तो maruti dzire की तरफ आप सीधे तौर पे जा सकते हैं। बढ़िया sedan आपके लिए साबित हो सकती है। अगर प्राइसिंग की बात करें तो maruti dzire के vxi petrol variant की जो एक शोरूम कीमत है वो है सात लाख अट्ठाईस हजार रुपए और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग आठ लाख चालीस हजार रुपए की। तो साढ़े आठ लाख के बजट में एक बढ़िया sedan maruti dzire के रूप में भाई आप ले सकते हैं। बाकी पैसा आपका है, चॉइस आपकी है, अच्छे से डिसाइड करें, अच्छे से सोचे समझे कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी है, वो गाड़ी भाई आप अपने लिए फाइनल कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो इंडिया की Top Selling sedan maruti dzire का। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।